तो गाइज मेरा नाम मकरम खाने और गाइज कैसे हैं आप लोग उमीद यह है कि अच्छे होंगे तो गाइज तेखिए मैं काफी हद तक रोजाना ही वीडियो डालने की कोशिश करता हूं और तभी-कभी ऐसा भी होएता कि वीडियो नहीं डाल पाता लेकिन मेरी खुद से ख नहीं लेकर आए जाएं और उसले लेकि वीडियो बना रखी है अब कौनसे टॉपिक वीडियो लेकि बनाई जाए देखें जरुरत नहीं है किसी टी टोपिक को पगड़ने की आपका मूड होना चाहिए और आप कोई भी वीडियो बना सकते हैं फॉद्वी चमपनी है जो क बनाती है एंटि पंगल पैंट जिससे आपके पूर्णी और काई नहीं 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 रहेगी आपके भाष मकान पर शाथ में रही है आपको तीन साल की वारंटी कंपनी की दरफ से चलिए मैं दिखाता हूं कौन सा है वह पैंट वाइस यह बर्जर कंपनी और देखिए यह की जाए 20 लीटर पैंट की तो यह है 3124 रुपेगा और गाइस मज़े की बात यह है कि यह फिलहाल जो कंपनी है नंबर दो की पोजिशन में इंडिया पर आजकल चल रही है क्योंकि नेरो लेक से भी एक पाइदान ऊपर है जैसा कि मैं बता रहा था तीन साल की वारंटी पनी दे रही है देखिए आप साफ साफ लिख रहा है एंटी माइक्रोबैल एंटी फंगल है लोग है और एट वाटर तो गाई जिसमें आप वाटर मिक्स करिए क्योंकि वाल पर जो भी कलर होते हैं उसमें वाटर ही मिक्स होता है जाद तर इसमें भी कुछ कोटेशन दी भर दें जिवारों को जो है पिल्कुल तार वाला जो बुरुष होता है लोही के तार वाला उससे आप अच्छी तरीके से साफ करने सरफेस को किसी भी तरह की काई वगेरा फपुनिक जिस टाइम आप कलर लगाने जा रहे हो पिल्कुल ना हो और जरूरत पड़े तो वाल वगेरा को वाश भी करने दो दें एक दम अच्छी तरीके से बर्जर कमपनी ने अपना देखिए एड़ोटाइज भी करा है फॉर फिलिंग क्रेक अप 5 mm यूज हॉम शिल्ड क्रेक फिल पेस्ट तो यह जो है इनका इनका पेस्ट है हॉम शिल्ड क्रेक के नाम से उसको इस इसमें अंतराल रखें और यह देगा आपको वाटरप्रोफिंग एकदम से पेंट लगाने से पहले एक बार बीपी एक्स्टेरियर सिमिंट प्राइमर जरूर कर लें जिससे की बढ़िया से एकदम फिनिश आईगी और गाई इसके अंदर एक लीटर पेंट में करीब 400 ml त 6-8 घंटे कर समय रखें तो आप जो है पेंट दोनों में से किसी भी चीज से लगा सकते हैं चाहिए बुरुष से लगाए चाहिए रोलर से लगाए और आप इसमें 600 ml तक वाटर मिक्स कर सकते हैं कमपनी ने देखिये नीचे लिखकर पिय दिया है वैसे हमने अभी तक करें आपको मैंने दी ओके और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना बोने बखें बाइबाई